तो आज हम चर्चा करने वाले हैं twelfth chemistry question bank solution 2019 के बारे में। 2018 तक हम बात कर चुके हैं, 2019, 20, 21, मतलब तीन साल का बचा है। 2000 आज 19 की बात कर लेते हैं, कल 20 और उसके बाद 21 की भी चर्चा कर लेंगे। इसमें जो मुख्य इंपॉर्टेंट सवाल था उसको आज हम इकट्ठा करके लाए हैं और आज हम आपको इसके क्या करेंगे, आपको इसके बारे में डिटेल से बताने का काम करेंगे। तो सबसे पहले क्रिस्टल बिंदु दोष, बिंदु दोष या फिर इसी को कहते क्रिस्टल बिंदु त्रुटि या फिर क्रिस्टल बिंदु दोष। अब त्रुटि जो आता है, त्रुटि क्यों आता है तो वो बताते हैं। जैसे एक यूनिट सेल आप हम आपको बना करके दिखाते हैं, ये यूनिट सेल हुआ। यूनिट सेल में अब अवयवी कणों की व्यवस्था के व्यवस्था के बारे में हम बताए थे आपको कि अवयवी कणों यहाँ पर भी व्यवस्थित हो सकता है। अब अलग-अलग अवयवी कणों की व्यवस्था पाई जाती है, तो इसके लैटिस बिंदुओं में अवयवी कणों के अपने स्थान से विस्थापित होने, अपना स्थान छोड़ करके कहीं दूसरे जगह चले जाने से जो क्रिस्टल में दोष उत्पन्न होता है उसे हम क्रिस्टल बिंदु त्रुटि कहते हैं, उसे क्रिस्टल, क्रिस्टल बिंदु त्रुटि कहते हैं। तो चलिए ये पॉइंट आपको क्लियर हो गया होगा, यहाँ तक में कोई दिक्कत नहीं होगा। अब है प्राथमिक सेल से आप क्या समझते हैं। अब है प्राथमिक सेल से आप क्या समझते हैं। तो सबसे पहले प्राथमिक सेल क्या होता है, तो वैसा सेल जिसमें सिर्फ आगे की ओर रिएक्शन होता है, पीछे की ओर रिएक्शन नहीं होता है, जिसे सिर्फ एक बार उपयोग कर सकते हैं, हम दोबारा उपयोग में नहीं ला सकते हैं। तो प्राथमिक सेल में जैसे आपका टॉर्च का बैटरी हुआ, तो जिसे लेक्लॉन्से सेल कहा जाता है वो हुआ, उसके साथ साथ आपका घड़ी वाला बैटरी जो मरकरी सेल कहते हैं वो हुआ। तो वैसा सेल जिसे सिर्फ एक बार उपयोग में लाया जाता, जिसमें रिएक्शंस सिर्फ आगे की ओर होते हैं, रिएक्शंस दोबारा पीछे मुड़ करके नहीं होता है, तो उस वो है आपका प्राथमिक सेल। उसके बाद था सांद्र एच एन ओ थ्री, सांद्र नाइट्रिक अम्ल को एल्युमिनियम के पात्र में ही संग्रह किया जाता है। इसका कारण क्या है, जो एच एन ओ थ्री को एल्युमिनियम के पात्र में संग्रह किया जाता है, इसका कारण है कि जब हम पहले डालते हैं थोड़ा सा सल्फ्यूरिक सॉरी नाइट्रिक अम्ल को एल्युमिनियम के पात्र में, तो एल्युमिनियम धातु जो है आपका सल नाइट्रिक अम्ल से क्रिया करके एक आपका प्रोटेक्टिव लेयर, सुरक्षात्मक कवच बनाता है, प्रोटेक्टिव लेयर बना लेता है, जिसके बाद वो दोबारा नाइट्रिक अम्ल से अभिक्रिया नहीं करता है। इसीलिए एल्युमिनियम धातु को या फिर सॉरी नाइट्रिक अम्ल को एल्युमिनियम के पात्र में संग्रह किया जाता है। तो ये बात हो गया। उसके बाद है सल्फर एस एफ सिक्स बनाता है, सल्फर एस एफ सिक्स बनाता है, लेकिन एस सी एल सिक्स नहीं बनाता है। इसका कारण ये बनाता है लेकिन ये नहीं बनाता। इसका कारण है एफ का आकार छोटा होना, एफ का आकार का छोटा होना, इसका मूल कारण है एफ के आकार का छोटा होना। एफ के आकार छोटा होने के कारण इस अब इसके जो इस बाह्यतम कक्षा में छह इलेक्ट्रॉन होता है उसके साथ ये सहसंयोजक बंध बना लेता है, लेकिन इसका आकार बड़ा होने के कारण इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन प्रतिकर्षण होना शुरू हो जाता है। जो बंध पर बंध आबंध जो होता है, बंध बनने के लिए जो है ताकत से बंध सामर्थ्य से ज़्यादा पावरफुल इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन प्रतिकर्षण हो जाता है, जिसके कारण एस सी एल सिक्स नहीं बनाता है जबकि एस एफ सिक्स बनाने का काम करता है। तो ये बात हो गया। उसके बाद एक है सी यू, एक जटिल संकुल जिसको कहा गया, जटिल संकुल सी यू. अब है N H three four two plus बनाता है, टू प्लस बनाता है। तो इसमें सी यू की ऑक्सीकरण, तो ऑक्सीकरण संख्या कैसे निकालते हैं, जिसका निकालना हो उसको एक्स मानिए। आप जानते हैं कि अमोनिया का क्या होता है, जीरो होता है, तो फोर इंटू जीरो, और जितना आवेश प्लस है तो एक्स इक्वल प्लस टू, तो सी यू का ऑक्सीकरण संख्या आपके सामने प्लस टू निकल करके आ गया। तो उसके बाद हीमोग्लोबिन में उपस्थित धातु का नाम बताइए। हीमोग्लोबिन में जो धातु उपस्थित होता है वो धातु है आपका, तो कौन सा धातु है जी, हीमोग्लोबिन में उपस्थित धातु का नाम है आयरन, जिसे Fe के द्वारा इंडिकेट किया जाता है। तो हीमोग्लोबिन में उपस्थित आयरन का नाम है आपका Fe, Fe है। और टेफ्लॉन के एकलक का नाम बताइए। टेफ्लॉन के एकलक का नाम क्या होता है, टेट्रा, टेट्राफ्लोरोइथेन, इथीन इसका नाम है, एकलक का नाम है टेट्रा फ्लोरो इथीन नाम है इसका, टेफ्लॉन के एकलक का नाम है। एमिनो अम्ल क्या है, तो, तो वैसा हाइड्रोकार्बन, वैसा हाइड्रोकार्बन या फिर वैसा हाइड्रोकार्बन ही, वैसा हाइड्रोकार्बन जिसके साथ एमीन मतलब एन एच टू एमीन, इसके साथ साथ कार्बोक्सिलिक एसिड दोनों क्रियाशील मूलक जुड़ा रहता है। वैसा हाइड्रोकार्बन जिसके साथ एमीन और आपका कार्बोक्सिलिक एसिड दोनों जुड़ा रहता है उसे हम एमिनो अम्ल कहते हैं, उसे हम एमिनो अम्ल कहते हैं। वैसा, वैसा हाइड्रोकार्बन जिसके साथ एमिनो अम्ल और कार्बोक्सिलिक एसिड दोनों जुड़ा रहता है उसे हम एमिनो अम्ल कहते हैं। एमीन और अम्ल, एमीन का एन एच टू और अम्ल का, तो और इसके साथ क्या जुट जाएगा, आर सी एच, इसके साथ साथ एन एच टू जुटेगा और इधर से सी ओ एच जुट जाएगा। ये निकल कर ये है आपका एमिनो अम्ल बनेगा। जो भी बनेगा संरचना सब के सब एमिनो अम्ल ही बनेगा। तो ये बात है, एक रिएक्शन गिवन है आपको, रिएक्शन के बाद जो उत्पाद बनेगा उसको आपको लिखना है। तो ये है R C double bond O और N H two, R C O C O N H two है और इसमें आपका उत्प्रेरक है एल आई, इसके साथ साथ ए एल एच फोर और इसके बाद है एच टू उपस्थित होता है। और इससे तब अब उत्पाद क्या बनेगा, तो उत्पाद बनेगा आर, इसके साथ साथ आपका सी एच टू और एन एच टू बन जाएगा। R C H two N H two इसका उत्पाद बन करके आपको मिल जाएगा। ये बात आपको उत्पाद के रूप में मिलेगा। अब है परासरणी दाब को, तो वह न्यूनतम दाब जो परासरण की क्रिया को रोक देता है, वह न्यूनतम दाब जो परासरण की क्रिया को रोकने का काम करता है, परासरण की क्रिया को पूरा बंद कर देता है, उसे हम क्या कहते हैं, परासरणी दाब कहते हैं। तो एंजाइम, अब इसके बाद एक है एंजाइम, वह जैव उत्प्रेरक, वह जैव उत्प्रेरक जो सजीवों में रासायनिक अभिक्रिया को उत्प्रेरित करता है, सजीवों में रासायनिक अभिक्रिया करवाने का काम करता है, उसे हम एंजाइम कहते हैं। तो जैसे आपके पेट में, पेट में भी बहुत सारा एंजाइम्स है, मुंह में आपका एमाइलेज नामक, पेप्टिन नामक, ये सब एंजाइम्स है जो आपके भोजन को पचाने का काम करता है। तो जो सजीव में जो उत्प्रेरक कार्य करता है, सजीव में कार्यरत उत्प्रेरक को एंजाइम कहा जाता है। सजीव में कार्यरत उत्प्रेरक को एंजाइम कहा जाता है। अब है चांदी विद्युत का बहुत बढ़िया सुचालक है। इसका कारण है क्योंकि इसका प्रतिरोध सबसे कम होता है। प्रतिरोध कम होने के कारण, प्रतिरोध कम होने के कारण जो है चांदी विद्युत का सबसे बढ़िया मतलब बेस्ट चालक है, मतलब बेस्ट कंडक्टर ऑफ, मतलब सबसे बढ़िया चालक वही है आपका, चांदी विद्युत का सबसे बढ़िया चालक है। अब आदर्श और अनादर्श घोल में अंतर, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अंतर या परिभाषा से ही अंतर पता चल जाएगा, अंतर भी बता देते परिभाषा। तो वैसा विलयन जो सभी ताप एवं सांद्रता पर, वैसा विलयन जो सभी ताप एवं सांद्रता पर राउल्ट के नियम का पालन करता है उसे हम कहते हैं आदर्श विलयन। जो सभी ताप एवं सांद्रता पर राउल्ट के नियम का पालन करती है उसे हम आदर्श विलयन कहते हैं। और वैसा विलयन जो सभी ताप एवं सांद्रता पर आद मतलब राउल्ट के नियम का पालन नहीं करती है उसे हम कहते हैं अनादर्श विलयन। जो सभी ताप एवं सांद्रता पर राउल्ट के नियम का पालन नहीं करती है उसे हम अनादर्श विलयन कहते हैं। इसमें एंथैल्पी परिवर्तन शून्य होता है, इसमें आदर्श विलयन में एंथैल्पी परिवर्तन शून्य होता है, जबकि अनादर्श विलयन में एंथैल्पी परिवर्तन शून्य नहीं होता है। एंथैल्पी परिवर्तन कहने का मतलब है या तो ऊष्मा देना होगा या तो ऊष्मा बाहर निकलेगा। इसमें ना ऊष्मा देना पड़ता है, ना ये ऊष्मा क्षेपी प्रक्रम है, ना ऊष्मा शोषी प्रक्रम है। तो जब ऊष्मा क्षेपी होगा तो एनर्जी बाहर निकलेगा तो उसको माइनस से इंडिकेट करेंगे, जब ऊष्मा देंगे तो ऊष्मा शोषी प्रक्रम होगा तो उसे क्या कहते हैं जो उसको प्लस के द्वारा इंडिकेट किया जाता है। इसमें डेल्टा भी मतलब आयतन परिवर्तन भी जीरो होता है, इसमें आयतन परिवर्तन जीरो नहीं होता है, इसमें आयतन परिवर्तन जीरो नहीं होता है। तो है। अब एक अंतिम प्रश्न आपका है, एल्युमिना के विद्युत अपघटन अपघटन अवकरण में क्रायोलाइट का उपयोग क्यों किया जाता है? तो एल्युमिना के विद्युत जो है अपघटन अवकरण में क्रायोलाइट का उपयोग किया जाता है क्योंकि क्रायोलाइट जो है, ये जो आपका क्रायोलाइट है, क्रायोलाइट एल्युमिना को द्रव अवस्था में परिवर्तित कर देता है, वो द्रव रूप में परिवर्तित कर देता है, जिससे क्या हो जाता है जी आपका एल्यूमिनियम का निष्कर्षण बहुत ही आसान हो जाता है। इसीलिए तो क्रायोलाइट का उपयोग एल्युमिना के विद्युत अपघ-, विद्युत अपघटन अवकरण प्रक्रिया में किया जाता है।
तो ये था। तो शुरू से एक बार और फिर से चर्चा कर लेते हैं। सबसे पहले क्रिस्टल बिंदु त्रुटि था, तो किस क्रिस्टल बिंदु त्रुटि कहेंगे किसे? तो अब है जो क्रिस्टल संरचना में जो बिंदुओं के हेराफेरी अदला बदली के कारण जो क्रिस्टल में दोष उत्पन्न होता है उसे क्रिस्टल बिंदु त्रुटि कहते हैं। चलिए ये बात है। प्राथमिक सेल से आप क्या समझते हैं? तो वैसा सेल जिसमें सिर्फ आगे की तरफ रिएक्शन, रिएक्शंस होती है उसे हम प्राथमिक सेल कहते हैं। सांद्र एच एन ओ थ्री को एल्युमिनियम के पात्र में संग्रह किया जाता है, क्योंकि अब है एल्युमिनियम सांद्र H N O three sulphuric अम्ल, सॉरी नाइट्रिक अम्ल से अभिक्रिया करके एक प्रोटेक्टिव लेयर, सुरक्षात्मक कवच बनाती है, जिसके बाद वो दोबारा एल्युमिनियम नाइट्रिक अम्ल से अभिक्रिया नहीं करता है और कोई रिएक्शंस नहीं होते हैं। इसीलिए जो है आपका नाइट्रिक अम्ल को एल्युमिनियम के पात्र में संग्रह किया जाता है। तो उसके बाद था आपका ही, अब इसके बाद एस एफ सिक्स बनाता है। इसका कारण है एफ का आकार का छोटा होना। एफ के आकार छोटा होने के कारण सल्फर एस एफ सिक्स बनाता है, जबकि एस सी एल सिक्स नहीं बनाता है। अब है इसके बाद ऑक्सीडेशन नंबर था, जिसका ऑक्सीडेशन नंबर निकालना होता है उसको हम एक्स मानते हैं और जो आवेश रहता है उसको इक्वल करके निकाल देते हैं। अब उसके बाद है हीमोग्लोबिन में उपस्थित धातु का नाम बताइए। तो हीमोग्लोबिन में उपस्थित धातु का नाम आयरन है। टेफ्लॉन एकलक क्या है? तो टेफ्लॉन एकलक का नाम आपका है, एक नाम, नाम है टेट्राफ्लोरोइथेन। क्या नाम है? टेट्राफ्लोरोइथेन। एमिनो अम्ल क्या है? जब हाइड्रोकार्बन के साथ एमीन क्रियाशील समूह और कार्बोक्सिलिक एसिड क्रिया सम-, क्रियाशील समूह दोनों एक साथ जुड़ जाता है तो उससे जो बनता है उसे कहते हैं एमिनो अम्ल। एन एच टू मतलब क्या हुआ जी? एमीन। ये क्या है जी? एमीन। और ये है आपका कार्बोक्सिलिक एसिड। अब उसके बाद रिएक्शंस था, तो रिएक्शंस भी पूरा कर दिए हम। परासरणी दाब को परिभाषित करना, तो वह न्यूनतम दाब जो परासरण की क्रिया को रोक देता है उसे हम परासरणी दाब कहते हैं। एंजाइम तो मतलब सजीवों में, तो वह सजीवों में वैसा उत्प्रेरक जो सजीवों में होने वाले अभिक्रियाओं को नियंत्रित करने का काम करता है उससे एंजाइम कहते हैं। या सजीवों में जो सजीवों में उपस्थित उत्प्रेरक को एंजाइम कहा जाता है। सजीवों में उपस्थित उत्प्रेरक को एंजाइम कहा जाता है। चांदी विद्युत का बहुत अच्छा सुचालक है, चालक है। इसका कारण है इसमें प्रतिरोध बहुत कम होता है। अब है आदर्श और अनादर्श, तो वैसा विलयन जो सभी ताप एवं सांद्रताओं पर, जो सभी ताप एवं सांद्रताओं पर राउल्ट के नियम का पालन करता है वो है आदर्श विलयन, और वैसा विलयन जो सभी ताप एवं सांद्रताओं पर आदर्श के आदर्श सॉरी सभी ताप एवं सांद्रता पर राउल्ट के नियम का पालन नहीं करती है वो आपका हो जाएगा अनादर्श विलयन। तो दोनों चीज आपको इसमें क्या होता है, डेल्टा एच मतलब एंथैल्पी परिवर्तन शून्य होता है, इसमें एंथैल्पी परिवर्तन शून्य नहीं होता है। अब है इसमें आयतन परिवर्तन शून्य होता है, इसमें आयतन परिवर्तन शून्य नहीं होता है। तो ये बात हो गया आपका। एल्युमिना के विद्युत अपघटन में क्रायोलाइट का उपयोग इसलिए किया जाता है क्योंकि अब है कि एल्युमिना द्रवावस्था में बदल जाए और एल्युमिनियम धातु का निष्कर्षण आसान हो जाए। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा? अगर पूरा पूरा आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, और मतलब पूरा पूरा टॉपिक अगर आपको समझ आ गया हो तो कमेंट बॉक्स में टॉपिक मक्खन लिख करके ज़रूर पोस्ट करें। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।